डिस्कस करेंगे सितंबर लॉन्ग चैलेंज डिवीजन वन के question number two CHFNSWAP इस क्वेश्चन में बेसिकली अपने को एक एरे दे रखा है from one to n natural numbers का और अपन को नंबर ऑफ नाइस स्वैप्स निकालना है। जहाँ पर नाइस स्वैप क्या है, अगर अपन कोई भी दो एलिमेंट्स को स्वैप करेंगे इस एरे के अंदर और फिर सम निकालेंगे फर्स्ट एम इंटीजर्स का and last n minus m integers का तो वो सम इक्वल आना चाहिए। और इधर कंस्ट्रेंट्स देखें तो बहुत हाई है तो ओ ऑफ एन कॉम्प्लेक्सिटी में तो ये नहीं होगा। तो अब देखते हैं अपन फॉर एग्जांपल अपने पास एक एरे है वन टू एन और अपन एक सम डिफाइन कर दिया एन नेचुरल नंबर्स का सम। अपन कोई भी एम अज्यूम कर लेते हैं फ्रॉम वन टू एन, दोनों इंक्लूसिव है। तो अपने पास एक और उन दोनों एरे को डिवाइड कर देते हैं और इस एरे को दो एरेज में डिवाइड कर देते हैं। एक एरे होगा वन टू एम का और एक एरे होगा m plus one to n का। अब अपने पास इन दोनों का कुछ डिफरेंस आ रहा होगा इनिशियली जब अपन ने स्वैप नहीं किया है। अपन ने स्वैप नहीं किया तो डिफरेंस क्या आएगा, n into n plus one by two minus m into m plus one by two. ये सेकेंड एरे का सम है, वो इक्वल आएगा m into m plus one by two plus कुछ डिफरेंस आ रहा होगा जिस डिफरेंस को अपन को जीरो के इक्वल करना है to make it nice swap. तो ये डिफरेंस इसको सॉल्व करेंगे तो ये डिफरेंस जो है वो इसके इक्वल आ जाएगा। अब अपन देखते हैं इस एरे के अंदर ये दो एरे है, अगर अपन कुछ भी स्वैप करते हैं तो मिनिमम डिफरेंस क्या होगा, जब m और m plus one को स्वैप करेंगे तो मिनिमम डिफरेंस हो जाएगा टू और मैक्सिमम डिफरेंस कब होगा, जब वन और n को स्वैप करेंगे तो मैक्सिमम डिफरेंस हो जाएगा two into n minus one. और अपन ये प्रूव कर सकते हैं कि टू से लेकर two into n minus one तक के सारे डिफरेंस पॉसिबल है इस केस के लिए, मेन सारे इवन केस पॉसिबल है, क्योंकि ऑड कभी पॉसिबल नहीं, क्योंकि कोई भी नंबर अगर इधर से कुछ x कम होता है तो इधर से कुछ, कुछ x बढ़ेगा भी, तो इसका मतलब टू इंटू एक्स का डिफरेंस होगा ही होगा, तो टू का मल्टीपल ही होगा। <clears throat> तो फर्स्ट इक्वेशन को और सॉल्व करें तो अपने पास एक इनइक्वलिटी आ जाती है कि m into m plus one की मिनिमम वैल्यू होगी sum minus two into n minus one और इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी सम माइनस टू। तो अपन सिंपली बाइनरी सर्च से इसकी मिनिमम वैल्यू निकाल सकते हैं एक बार, और एक बार बाइनरी सर्च लगाकर इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकाल सकते हैं। बेसिकली बाइनरी सर्च में क्या होता है, अपने पास दो वैल्यूज होती है एल और आर, तो अपन को एल से आर के बीच में कोई एक वैल्यू फाइंड करनी होती है एक्स की। तो एल से आर के बीच में अपन मिड फाइंड करते हैं, फिर देखते हैं कि क्या अपना आंसर मिड आ रहा है या अगर आंसर मिड नहीं आ रहा है तो अपन एल को या आर को मिड पे शिफ्ट कर देते हैं, तो इससे अपना लॉग एन में बाइनरी सर्च चल जाता है।
अब हर अपने पास m की मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू दोनों आ गई। अपन को m की मिनिमम वैल्यू से लेकर मैक्सिमम वैल्यू तक हर के लिए ये देखना है कि उसका आंसर इनिशियली ज़ीरो रख देंगे आंसर को, और जो आंसर होगा उसके अंदर हर m के लिए ऐड करेंगे या तो n minus one या फिर n into n plus one by two minus m into m plus one divide by two या फिर ये वैल्यू एन माइनस ये वैल्यू। तो ये कैसे आता है ये हम आगे डिस्कस करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अपने पास एन ट्वेल्व है तो अपने पास जो सम आ गया एन नेचुरल नंबर का फ्रॉम वन टू एन वो सेवेंटी एट है। अब अपने पास डिफरेंस क्या आएगा, seventy eight minus m into m plus one, तो m into m plus one की जो रेंज है वो फिफ्टी सिक्स से सेवेंटी सिक्स में आ गई। अब अपन बाइनरी सर्च लगाते हैं एम के लिए। इनिशियली अपने पास एल वन है और आर ट्वेल्व है, इसका मतलब अपन को वन से लेकर ट्वेल्व के बीच में एम की वैल्यू फाइंड करनी है। तो अपने पास मिड आ गया one plus twelve minus one divide by two equal to six, तो ये फोर्टी टू हो गया जो कि फिफ्टी सिक्स से कम है। इसका मतलब अपने पास जो आंसर एम होगा वो मिड से ज़्यादा ही होगा, तो अपन ने एल को चेंज कर दिया from one to mid plus one equal to seven. तो अब अपने पास एल सेवन और आर ट्वेल्व आ गया, तो अभी अपने पास मिड आया नाइन, तो मिड की वैल्यू नाइन्टी, तो m into m plus one की वैल्यू नाइन्टी हो गई जो कि सेवेंटी सिक्स से ज़्यादा है। इसका मतलब अपने पास होगा मिड से कम आएगा अभी। तो अपन ने अब आर को चेंज कर दिया टू मिड माइनस वन। अब अपने पास एल और आर सेवन और एट आ गए, तो इससे मिड सेवन आ गया। तो मिड पे mid into mid plus one होता है फिफ्टी सिक्स जो कि इस रेंज में है, और एम और mid minus one into mid मतलब सेवन से पिछली वैल्यू यानी सिक्स पर ये condition m into m plus one इस रेंज में नहीं था, मतलब अपने पास मिनिमम वैल्यू फिफ्टी सिक्स मतलब मिनिमम एम की वैल्यू सेवन पॉसिबल, तो अपन ने सेवन को नोट कर लिया। सिमिलरली अपन मैक्सिमम वैल्यू के लिए निकालेंगे और मैक्सिमम वैल्यू अपने पास एट आएगी इधर। अब अपने पास एम की दो वैल्यू है सेवन और एट। अब सेवन के लिए अपन क्या करेंगे, देखेंगे कि डिफरेंस कितना आता है। सेवन के लिए अपने पास ट्वेंटी टू डिफरेंस आता है। अब अपने पास जो दो एरे है, एक है वन से लेके सेवन तक का और दूसरा है एट से लेके ट्वेल्व तक का। अब अपन को देखना है कि किन किन दो एलिमेंट्स को अपन सिलेक्ट कर सकते हैं जिससे डिफरेंस इलेवन का आ जाए। अगर डिफरेंस इलेवन का आ गया तो उन दोनों को स्वैप कर देंगे उन दोनों नंबर को, तो अपने पास ट्वेंटी टू का डिफरेंस कवर अप हो जाएगा, क्योंकि इलेवन इधर से भी कम होगा और इलेवन इधर बढ़ेगा। तो अब अपने पास ऐसा एक ही पेयर पॉसिबल है वन और ट्वेल्व का जिसका डिफरेंस इलेवन हो, तो यहाँ से अपने पास एक आंसर आ गया। अब for m equal to eight अपने पास डिफरेंस आता है सिक्स। अब अपने पास वन से लेके एट तक का एक एरे है और नाइन से लेके ट्वेल्व तक का एक एरे। तो अपन देखेंगे इसके अंदर कितने पेयर्स पॉसिबल है जिसका डिफरेंस थ्री आता हो। एक तो है सिक्स और नाइन, एक है सेवन और टेन और एक है एट और इलेवन। ये तीन पेयर ऐसे हैं जिससे अपने पास डिफरेंस भी सिक्स, डिफरेंस थ्री आता हो, जिससे सिक्स का डिफरेंस कवर अप हो जाएगा स्वैप करने से।
और सम इक्वल हो जाएगा। तो अपने पास टोटल आंसर कितना हो गया? थ्री प्लस इससे जो आया था वन वो। तो अपने पास टोटल आंसर फोर हो गया। अब अपना, अपन चलते हैं स्पेशल केस पे। स्पेशल केस क्या कहता है? जब n परसेंटेज फोर मतलब जब n को फोर से डिवाइड करेंगे, जो रिमाइंडर है वो वन या फिर टू आता है तो आंसर ज़ीरो आएगा। ये क्यों? क्योंकि अपने पास जो डिफरेंस का इक्वेशन आया था, ये। इससे अपन को, और अपन को ये पता है कि जो डिफरेंस है, वो इवन ही होना चाहिए। और इस केस के अंदर m into m plus one हमेशा इवन ही रहेगा। लेकिन ये वाला जो वैल्यू है n into n plus one by two इसके अंदर अगर n फोर से डिवाइड करने पर वन या टू देता है तो उससे क्या होगा कि ये ऑड हो जाएगा और ऑड माइनस इवन ऑड रहता है। इसका मतलब डिफरेंस ऑड आ जाएगा जो कि पॉसिबल नहीं है निकालना। तो इससे अपन को यह हो जाएगा कि आंसर ज़ीरो ही आएगा। तो अपन इनिशियल चेक कर सकते हैं कि अगर n का फोर से रिमाइंडर वन या फिर टू आ रहा है तो आंसर ज़ीरो प्रिंट कर देंगे। नहीं तो ये अपन आंसर निकालेंगे। अब एक केस ऐसा आ सकता है कि अपने पास for example n equal to twenty है। अब वन से लेकर ट्वेंटी तक देख लिया। अब इसके अंदर क्या है? वन से लेकर फोर्टीन तक का सम भी वन ज़ीरो फाइव है और फिफ्टीन से ट्वेंटी मतलब बिना स्वैप के ही अपने पास सम इक्वल आ रहा है। तो इसके अंदर क्या करेंगे? इसके अंदर अपने जो सिंपल आंसर निकाल रहे थे वो तो निकालेंगे ही, और उसके साथ एडिशनली कुछ स्वैप्स होंगे। फॉर एग्जांपल अगर वन से लेकर फोर्टीन तक है, अगर अपन इंटरनल स्वैपिंग करते हैं, मान लो वन और टू को स्वैप करते हैं, तब भी एक स्वैप में सेम आंसर आ रहा है, सेम सम आ रहा है, और फिफ्टीन और ट्वेंटी को करते हैं स्वैप, तब भी सेम सम आ रहा है। वैसे बहुत सारे स्वैप्स पॉसिबल है। तो अपन क्या करेंगे, वन को टू के साथ भी स्वैप कर सकते हैं, वन को थ्री के साथ, अप टू वन को फोर्टीन के साथ, फिर टू को थ्री के साथ, टू को फोर के साथ, ऐसे बहुत सारे। तो इसका टोटल आंसर क्या होगा, जो आंसर इनिशियली अपन को पिछले मेथड से आया था, प्लस अपन कर देंगे n into n minus one by two plus n minus m into n minus m minus one by two. और तो और इस केस के अंदर अपन देखेंगे thirteen into fourteen by two plus twenty minus thirteen into twenty minus fourteen by two, ये आंसर ऐड करेंगे और इनिशियल आंसर अपन को इस मेथड से मिल ही गया था। तो बस इतना ही है इस क्वेश्चन में। बाकी मैं अपने कोड की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप गिटहब पे जाकर कोड चेक कर सकते हैं। वो पाइथन और सी प्लस प्लस दोनों में अवेलेबल है कोड। थैंक्स.